Class ten maths N C E R T exercise three point one question number two. On comparing the ratios a one by a two, b one by b two and c one by c two, find out whether the lines representing the following pairs of linear equation intersect at a point, are parallel or coincident. तो आपको सबसे पहले ये तीनों ratios निकालने हैं। निकालने के बाद आप ये बताओ कि जो नीचे इक्वेशंस दी हैं इनसे जो लाइन बनेगी वो किसी एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेंगी, यानी एक दूसरे को कट करेंगी, या दोनों लाइन आपस में पैरेलल होंगी या कोइंसिडेंट होंगी, यानी एक के ऊपर एक होंगी। अब ये कंडीशन आपने पढ़ी होगी, नहीं पढ़ी तो इंट्रोडक्शन वाली वीडियो देख लेना, वहाँ समझ में आ जाएगा कि मान लो एक इक्वेशन ये है, दूसरी इक्वेशन ये है। अब यहाँ पर ए वन क्या है, देखो x का कोएफिशिएंट आपका a होगा, y का कोएफिशिएंट b होगा और कांस्टेंट वाला टर्म c होगा। पहली वाली इक्वेशन की बात कर लेंगे तो a one b one c one होगा, दूसरी वाली इक्वेशन की बात कर लें तो a two b two c two होगा। तो लाइन इंटरसेक्टिंग तब होंगी, यानी एक दूसरे को कट तब करेंगी जब a one by a two, यानी पहली वाली इक्वेशन का x का कोएफिशिएंट अपॉन दूसरी वाली इक्वेशन का x का कोएफिशिएंट, यानी x से पहले जो लिखा है, ये बराबर नहीं होगा b one by b two के। कोइंसिडेंट कब होगा, एक के ऊपर एक कब होगा, जब ये तीनों जो ratios है आपस में इक्वल होंगे, और पैरेलल तब होगा जब a one by a two और b one by b two ये तो इक्वल होंगे, लेकिन ये c one by c two के बराबर नहीं होंगे। तो ये कंडीशन याद होनी चाहिए। तीनों ratios की आप वैल्यू निकालोगे और देख लोगे कौन किसके इक्वल आ रहा है, नहीं आ रहा है, और कौन सही है फिर होगा। तो पहला काम ratios की वैल्यू निकालना, चलिए निकाल लेते हैं। A one by a two क्या होगा, देखो पहली वाली इक्वेशन का x का कोएफिशिएंट फाइव है, यानी ए वन फाइव है, दूसरी वाली इक्वेशन का x का कोएफिशिएंट यानी ए टू आपका सेवन है, बस यही लिख दो फाइव अपॉन सेवन। थोड़ी सी जगह छोड़ के यहीं पर आप लिख दोगे b one by b two, b one आपका फोर है, बी टू आपका सिक्स है, तो फोर बाई सिक्स हो गया। इसको थोड़ा सॉल्व कर लेंगे, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, यानी लोएस्ट फॉर्म में इसको ले आएंगे, तो ये टू बाई थ्री हो गया। इसी तरह से c one by c two आपका क्या हो जाएगा, सी वन आपका एट है और सी टू विद साइन लेना है माइनस नाइन, यानी एट अपॉन माइनस नाइन। अच्छा, न्यूमरेटर या डिनोमिनेटर कहीं एक में अगर माइनस का साइन है तो माइनस साइन फ्रैक्शन से पहले आ जाएगा, यानी इसको इस तरह से हम लिखेंगे माइनस एट अपॉन नाइन। तो अगर माइनस एट होता तो भी हम इस तरह से माइनस को पहले ले आते हैं, माइनस नाइन है तो भी हम इस तरह से माइनस पहले लाएंगे। अगर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों माइनस है तो वो कैंसिल आउट हो जाएगा, अगर किसी एक जगह है तो फ्रैक्शन से पहले लगा लो। अब ये देखो तीनों ratios की वैल्यू आ गई, अब देख लो, खुद ही देख सकते हो तीनों इक्वल नहीं है। अब लिखोगे हियर, यहाँ पर क्या हो रहा है, a one by a two ये बराबर नहीं है b one by b two के। तो अभी मैंने आपको दिखाया था a one by a two और b one by b two ये अगर इक्वल नहीं है, ठीक है, ये not equal है, तो फिर ऐसी कंडीशन को हम इंटरसेक्टिंग कहेंगे, यानी लाइन इंटरसेक्ट कर रही है, एक दूसरे को कट कर रही है। Therefore the lines intersect at a point, तो इंटरसेक्ट करेंगे किसी एक पॉइंट पे। अब सेकंड वाला पार्ट इसी तरह से कर लेना है आपको। इसका a one by a two का होगा, ए वन आपका नाइन है, ए टू आपका एटीन है, ये और रिड्यूस हो जाएगा, नाइन वन नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, तो ये वन अपॉन टू हो गया। B one by b two आपका थ्री बाई सिक्स हो जाएगा, इसको भी सॉल्व करोगे तो वन अपॉन टू आ जाएगा। और c one upon c two ये आपका twelve upon twenty four, twelve two ज़ा ट्वेंटी फोर, ये भी फ्रैक्शन आपका रिड्यूस होके वन बाई टू आ जाएगा।
तो तीनों ratios बराबर हैं। ये कब होता है? जब लाइन कोइंसिडेंट हो, एक के ऊपर एक हो। तो आप लिखोगे here A one by A two equal है B one by B two के इक्वल है C one by C two के। Therefore the lines are coincident. Second part हो गया, अब थर्ड पार्ट देख लेते हैं। फर्स्ट वाला पार्ट I hope हमने नोट कर लिया होगा, इसी मैं कर देता हूँ। A one by A two आपका सिक्स बाई टू होगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो ये आपका थ्री आ गया। B one by B two, देखो y का कोफिशिएंट क्या है विद साइन माइनस थ्री, तो माइनस थ्री अपॉन यहाँ y coefficient क्या है, कोई नंबर नहीं लिखा, इसका मतलब वन है, तो ये माइनस वन हो गया। माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा और ये आपका थ्री आ जाएगा। C one by C two निकालोगे तो आपका टेन बाई नाइन आ जाएगा। अब देख सकते हो A one by A two आपका थ्री है, B one by B two आपका थ्री है, C one by C two आपका टेन बाई नाइन है। तो A one by A two और B one by B two ये दोनों तो इक्वल हैं, लेकिन ये C one by C two के इक्वल नहीं है, यानी C one by C two अलग आ रहा है। यही आप लिख दोगे A one by A two equal to B one by B two which is not equal to C one by C two. Therefore अब ये कंडीशन किसकी है, पैरेलल की, कि A one by A two और B one by B two ये तो इक्वल है, लेकिन C one by C two के इक्वल ये दोनों नहीं है। Therefore the lines are parallel. तो ये थर्ड पार्ट हो गया, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर टू हमारा हो गया।
और भी क्वेश्चन के सॉल्यूशंस की वीडियो देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके देख सकते हो। Okay, thank you.